UP में सात चरणों में विधानसभा चुनाव होंगे, उसको लेकर डुगडुगी बज चुकी है और धड़कनें नेताओं की तेज हो गई हैं। जैसे इधर तारीखों का ऐलान हुआ, उसके बाद Akhilesh Yadav और मौजूदा मुख्यमंत्री Yogi Adityanath आपस में भिड़ गए। इतना जबरदस्त तरीके से वार पलटवार दिखा जो पिछले पांच साल में शायद आपको देखने को ना मिला हो। दरअसल Akhilesh Yadav ने जिस तरीके से हमला किया उसके बाद Yogi भी चुप नहीं बैठे। वैसे भी इस बार का चुनाव तो सोशल मीडिया पर ज्यादा लड़ा जाएगा। इस बार का चुनाव पिछले चुनाव से अलग होगा। इस बार का चुनाव नेता को असली ताकत दिखाएगा, क्योंकि जो नेता जनता में अपनी पहचान ना बना पाए हों उनके लिए बेहद मुश्किल होगा और उनके लिए भी मुश्किल होगा जो सोशल मीडिया से काफी दूर रहे हों। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि Akhilesh Yadav और Yogi भिड़ क्यों गए, आखिरकार चुनाव की तारीखों के बाद कैसी तस्वीर सामने आई। तो चलिए दिखाता हूं आपको। तो आप देख सकते हैं Akhilesh का ऑफिशियल Twitter हैंडल है ये, जिसमें तमाम ट्वीट्स जो है वो Akhilesh Yadav करते हैं। ये उनका ऑफिशियल Twitter हैंडल है और मैं आपको दिखाता हूं, कल जैसे ही तारीखों का ऐलान हुआ उसके बाद Akhilesh Yadav ने ट्वीट किया और लिखा कि 10 मार्च को इंकलाब होगा, Uttar Pradesh में बदलाव होगा, 22 में 22 साइकिल। और ये लेकिन उसके कुछ ही देर बाद यानी उसके दो घंटे बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया, यहां पर लिखा है झूठ झूठ का पर्दाफाश होगा, अब UP में बदलाव होगा, 22 में 22 साइकिल। इस तरह। और ये ये उन्होंने फोटो भी यहां पर दिखाया, मुख्यमंत्री Yogi Adityanath का जो पोस्टर जहां पर लगा होगा उसको जब उतारा गया तो इस तरीके से यह तस्वीर सामने आई है। और उसके बाद उन्होंने फिर से Yogi पर हमला कर दिया, वो जो वादे करके मुंह कर गए उनके झूठ के पुतले उतर गए, UP कहे आज का नहीं चाहिए भाजपा, 22 में बाइसिकल। तो इस तरीके से बैक टू बैक उन्होंने एक दो घंटे में ही दो तीन ट्वीट यहां पर कर दिए, ये आप तस्वीरों में देख सकते हैं। और जो उनकी समाजवादी पार्टी का Twitter हैंडल है उसमें भी उन्होंने लिख दिया कि आएंगे तो Akhilesh ही दस तारीख में। तो इस तरह की, और ये ट्वीट ये फोटो के जरिए उन्होंने निशाना साधा मुख्यमंत्री Yogi Adityanath पर। लेकिन इसके बाद Yogi भी चुप नहीं थे और उन्होंने जबरदस्त प्रहार कर दिया। सबसे पहले तो मैं आपको दिखाता हूं, जैसे ही तारीखों का ऐलान हुआ उन्होंने अपना यह फोटो यहां पर लगाया, Yogi Adityanath ऑफिस का यह अकाउंट है और इस पर लिखा था फिर आ रहे हैं महाराज जी। नीचे एक पोस्टर था, सोच ईमानदार काम दमदार, फर्क साफ है। 2017 से पहले दो अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट, 2017 के बाद पांच अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। और साफ तौर पर उन्होंने लिखा जन कल्याण ही प्रतिज्ञा, विकास ही पहचान। उसके बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया, लोकतंत्र के महापर्व में प्रदेश के चुनाव की तिथियों को घोषणा का स्वागत। भारतीय जनता पार्टी डबल इंजन की सरकार की उपलब्धियों के आधार पर जनता जनार्दन के आशीर्वाद से प्रचंड बहुमत की सरकार बनाने में सफल होगी। यानी वो कह रहे हैं कि सरकार उनकी। और फिर उन्होंने एक ट्वीट किया, फिर आ रहे हैं महाराज जी।
और सबसे बड़ा आपको बात बताऊं कि समाजवादी पार्टी ने कहा था कि Akhilesh आ रहे हैं और उन्होंने कहा फिर आ रहे हैं महाराज जी। यहां पर उन्होंने अपनी साउंड बाइट और उसके बाद और भगवा लहराता रहेगा ये, लेकिन उसके बाद उन्होंने साफ तौर पर Akhilesh Yadav पर सीधा हमला बोला है। आपको बता दें कि अब सोशल मीडिया की लड़ाई शुरू हो चुकी है। वैसे भी ये चुनाव सोशल मीडिया पर लड़ा जाएगा, तो Akhilesh Yadav ने कहा कि उनके पास डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर इतनी ताकत नहीं है जो बीजेपी के पास है, बस उस पर तो फिर हमलावर हो गए। Yogi Adityanath ने यहां से ट्वीट किया और कहा है कि बबुआ बता रहे हैं कि भाजपा डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर हावी है, दरअसल अब बबुआ पर हार का डर हावी है। खैर आप जिस भी प्लेटफॉर्म पर हो, अब आपकी रेलगाड़ी छूट चुकी है। सुनो बबुआ, फिर आ रहे हैं महाराज जी, यह हैशटैग चल रहा है। और ये, और उन्होंने फिर लिखा फिर आ रहे हैं महाराज जी, यानी हैट्रिक लगा दी इस बात की कि फिर आ रहे हैं महाराज जी। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से Akhilesh और Yogi आमने सामने, Twitter वॉर जबरदस्त तरीके से। आप भी अपनी राय रखिए। तो देखा आपने आखिरकार किस तरीके से दो बड़े नेता आमने सामने हो रहे हैं। देखना होगा जनता किसे ज्यादा देख रही है और किसे कम, और जनता चाहेगी किसे, सबसे बड़ा सवाल तो यह है, क्योंकि जिसे चाहेगी बटन भी वहीं दबेगा। आप अपनी राय जरूर रखें, साथ ही इस वीडियो को शेयर कीजिए और लगातार जुड़ रही है हेडलाइंस न्यूज़ नेटवर्क के साथ। नमस्कार।